हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। चलिए आज हम करेंगे SCERT द्वारा दी गई worksheet दिनांक 22 फरवरी 2022, क्रमांक संख्या है तीस। आज की गतिविधि पत्रक है कक्षा 6 से 8 तक की। ये पठन अभियान की worksheet है। यहाँ पे विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे शिक्षक और शिक्षिका का नाम। तो चलिए बच्चों, बिना देरी किए देख लेते हैं क्या दी गई है worksheet में। परिमाप। कुछ दोस्त बगीचे में खेल रहे थे, तभी रितु को वर्गाकार बगीचे के चारों ओर चक्कर लगाता सांप दिखाई दिया। वो अपने दोस्तों से दोस्तों के साथ बातचीत निम्न प्रकार करती है। देखते हैं किस तरह से रितु अपने दोस्तों से बातचीत करती है। चलिए देख लेते हैं। ये रितु, वह देखो स्नेक। मनु नहीं, यह स्नेक नहीं बल्कि सरप है। पिंकू, पिंकी, मुझे लगता है यह सांप है। कुंदन, मुझे लगता है यह सर्प है। जीत, यह सप है। रहीम, यह सांप है। प्रिया, बहस मत करो, हम अपनी अध्यापिका से पूछते हैं। अध्यापिका कहती है आप सभी सही हैं। सांप को अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है, जैसे हिंदी में सांप, पंजाबी में सप और संस्कृत में सर्प और भोजपुरी में सरफ और अंग्रेजी में स्नेक और उर्दू में सांप। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। हम आम तौर पर अलग-अलग भाषाओं का उपयोग करते हैं। आम तौर पर उपयोग में लाई जाने वाली भाषाओं को हम क्या कहते हैं? मातृभाषा। क्या कहते हैं बच्चों? मातृभाषा। अब हम अप, आप अपनी मातृभाषा के विषय में पता लगाइए। अध्यापिका समझाती है, बंद आकृति की परिसीमा की लंबाई को परिमाप कहते हैं। जो बंद आकृति की चारों तरफ की लंबाई होती है उसे क्या कहते हैं? परिमाप। बगीचे की सभी भुजाओं की लंबाई इसका परिमाप है। बगीचे की एक भुजा की लंबाई 200 मीटर है, इसके लिए इसका परिमाप चारों भुजाओं की लंबाई कितनी होगी? 800 मीटर। दी गई आकृति की चारों ओर लाइन को गिनकर परिमाप निकालिए। प्रत्येक वर्ग एक सेंटीमीटर का है। तो यहाँ पे देखिए, ये जो आकृति दी गई इसके चारों तरफ की लाइन को गिनकर हमें निकालना है। ये जो प्रत्येक वर्ग है इस तरह से बना हुआ वो कितने सेंटीमीटर का है? एक सेंटीमीटर का। तो चलिए देखते हैं, एक दो तीन, यहाँ पे तीन, तो यहाँ बच्चों इस तरफ लिख लेते हैं तीन धन, यहाँ पे कितना है? एक दो तीन चार, तीन जमा चार, फिर यहाँ पे एक दो तीन, तो ये तीन, फिर ऊपर कितना है? एक दो तीन चार, तो चार तीन सात, सात सात चौदह, तो यहाँ पे ये चौदह सेंटीमीटर का है पहला वाला। चलिए इसको देख लेते हैं। यहाँ पे कितना है? एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये छः जमा यहाँ पे कितना है? एक दो, यहाँ पे दो, फिर जमा एक दो तीन चार पाँच छः, छः और यहाँ पे जमा दो।
तो इन सबको जोड़ेंगे, छः दो आठ, छः दो आठ, आठ आठ सोलह, तो यहाँ पे सोलह सेंटीमीटर। बच्चों दूसरी वाली सोलह सेंटीमीटर की है। चलिए चौथी और तीसरी वाली देख लेते हैं कितनी सेंटीमीटर की है। यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच जमा एक दो तीन चार पाँच, पाँच, यहाँ पाँच है तो यहाँ पे भी पाँच और एक पाँच, तो ये कितने सेंटीमीटर की हो गई? ये बीस सेंटीमीटर की हो गई। चलिए आगे देखते हैं इसका परिमाप बीस सेंटीमीटर। अब हम एक खेल खेलते हैं। सामग्री, एक पासा और प्रत्येक बच्चों के समूह के लिए कागज की बनी वर्गाकार टाइल, यानी जो एक सेंटीमीटर की हो। तो हमें खेल के लिए क्या-क्या चाहिए बच्चों? ये एक पासा चाहिए, ये वाला पासा, ये देखिए यहाँ पे पासा है, और प्रत्येक बच्चों के लिए एक वर्गाकार की टाइल चाहिए यहाँ पे इस तरह से। चलिए देखते हैं किस तरह है खेल। निर्देश क्या दिए गए हैं? निर्देश एक, बच्चे पासा फेंकेंगे और जितनी संख्या आएगी उतनी टाइल उठा लेंगे और एक बहुभुज बनाने के लिए टाइल लगाएंगे, फिर परिमाप निकालेंगे। एक बार में बनी हुई आकृति को बिगाड़ना नहीं है, अगली बारी, अगली बार उसी में टाइल्स जोड़नी है और नया परिमाप निकालना है। और यहाँ पे देखिए चौथा वाला क्या है, इस प्रकार पासा फेंकते रहना है और पहले से बनी आकृति में टाइलें जोड़नी है और उसका परिमाप निकालना है। लास्ट वाला क्या है, सबसे पहले जिसका परिमाप 36 सेंटीमीटर यानी 36 सेंटीमीटर आएगा वह खेल जीत जाएगा। तो यहाँ पे देखिए बच्चों, इस तरह से आपको इन टाइलों में, जैसे हमने उदाहरण के लिए मैं मेरे पासे में तीन आया, मैंने निम्न बहुभुज बनाया, इसका परिमाप आठ सेंटीमीटर है। तो ये देखिए ये तीन है, तीन आया उसके नंबर, तो उसने तीन टाइल लगा दी। तो ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो उसका कितना आया आठ सेंटीमीटर। फिर दूसरा बच्चा फेंकेगा और अगर उसके में दो आया तो इस तरह से वो दो टाइल और जोड़ेगा यूं, ठीक। अब इसी में जोड़ेगा वो आठ के बाद नौ दस ग्यारह बारह तेरह, बिना इस आकृति को, ये वाली आकृति को बिगाड़े बिना बच्चों खेलना। ग्यारह, तो दूसरे वाले बच्चे का ग्यारह सेंटीमीटर। इस तरह से खेलते जाना है जब तक थर्टी सिक्स सेंटीमीटर ना आ जाए। ये है ना मज़ेदार खेल बच्चों, खेलिएगा, मज़ा आएगी। चलिए आगे देखते क्या है आज का कोविड का मैसेज है कि जब भी बाहर निकले बच्चों मास्क ज़रूर लगाएं, कोरोना को हराना है तो हमें मास्क लगाना है। उम्मीद करती हूँ कि मेरी वर्कशीट आपको पसंद आई। पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करें। तब तक अपना ध्यान रखें, सेफ रहें। मिलते हैं अगली वर्कशीट के साथ। Bye bye.